IND AS number 8, accounting policies, changes in accounting estimates and errors. ठीक है, सबसे पहला what is the meaning of accounting policies. इसमें ना देखो कंसेप्ट पढ़ो, दो ढंग के क्वेश्चन है, वो दो क्वेश्चन करके चले जाना, उसमें से एक आएगा एग्जाम के अंदर। ठीक है, चलो फटाफट पढ़ते हैं अभी। अकाउंटिंग पॉलिसी का मतलब अपने को दिया हुआ है, आपको सिर्फ एग्जाम्पल याद रखना है। अकाउंटिंग पॉलिसी के अंदर एग्जाम्पल लोगे तो इन्वेंट्री के अंदर क्या होता है, फीफो या वेटेड एवरेज, ये चूज करना is a policy. Basis of measurement बराबर कॉस्ट या रिवैल्यूएशन, ये चूज करना भी पॉलिसी होता है। ठीक है, मतलब जो भी प्रिंसिपल्स, बेसिस, कन्वेंशन आप यूज करते हो उसको बोलते हैं अकाउंटिंग पॉलिसी। अब किसी भी पॉलिसी को हम सिलेक्ट करके कैसे अप्लाई करें, कौन सी पॉलिसी अप्लाई करनी चाहिए, तो अगर IND AS ने ज्ञान दिया है, if IND AS is available follow the IND AS, if IND AS is not available तो जजमेंट यूज करने का। ठीक है, आगे जो भी पॉलिसी चूज करोगे कंसिस्टेंसी अप्लाई करने का, सिमिलर ट्रांजैक्शन पे सेम पॉलिसी। लेकिन कैटेगराइजेशन अगर कोई IND AS अलाउ करता है तो आप कैटेगरी वाइज अलाउ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल IND AS 16 जो है, IND AS 16 ये नहीं बोलता है कि इस दुनिया के सारे पीपी पे कॉस्ट या फिर सारे पीपी पे रिवैल, वो ऐसा नहीं बोलता है। 16 बोलता है पीपी के अंदर जो भी सेम क्लास है उस पे सेम मॉडल, मतलब अलग अलग क्लास पे अलग अलग मॉडल चल जाती है। मतलब if that specific IND AS permits categorization तो आप भी कैटेगरी वाइज अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है वाला पार्ट खत्म। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है चेंजेस इन पॉलिसी। देखो फ्लो समझो, पहले बोलता है पॉलिसी क्या होती है, फिर बोलता है अप्लाई कैसे करें, फिर बोलता है अप्लाई किया तो कंसिस्टेंटली अप्लाई करो, फिर आता है फोर्थ पॉइंट चेंज, क्या हम पॉलिसी को चेंज कर सकते हैं क्या? द आंसर इज यस, दो केस में, अगर IND AS ने बोला तब, या फिर if you feel that it will result in more relevant reliable information तब। ठीक है, मतलब वॉलंटरीली आप चेंज कर सकते हो। कुछ केसेस में, ये दो केसेस में इसको चेंज इन पॉलिसी नहीं बोलेंगे, है ना। ये पढ़ने से बेटर आपका एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल आपके पास IND AS 16 में थे आप, तो 16 में आप रीवैल मॉडल फॉलो कर रहे थे, यूज किया यूज किया यूज किया। अब आपने बोला कि चलो इसको रेंट पे देते हैं, तो IND AS 40 में आ गए। 40 में क्या था, जो यहाँ की जो कैरिंग अमाउंट है वो बन जाएगी यहाँ की कॉस्ट, और एक बार 40 में आने के बाद आपको यही मॉडल फॉलो करना पड़ेगा, है ना। You can not change to fair value model under 40। तो अब अपने रीवैल मॉडल से कॉस्ट मॉडल पे चले गए। क्या ये चेंज इन पॉलिसी हुआ क्या? नहीं, ये चेंज इन पॉलिसी नहीं है। This is first time adoption of policy. Why? क्योंकि आप 16 से 40 में आए ना, आप किसी नए IND AS में आए, नए IND AS में आने की वजह से आपको पॉलिसी चेंज करनी पड़ी, तो ये चेंज इन पॉलिसी नहीं होता है। हाँ, अगर आप 16 में रहते रहते रिवैल से कॉस्ट पे जाते तो वो होता चेंज इन पॉलिसी। ठीक है, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर आपने कभी पॉलिसी चेंज की है तो उसका आप एप्लीकेशन कैसे करोगे, अप्लाई कैसे करना है, तो पूछता है आपने पॉलिसी क्यों चेंज करी, IND AS के कहने पे चेंज करी क्या? तो आप बोलते हो हाँ मैंने IND AS के कहने पे चेंज करी। तो पूछने का क्या उस IND AS ने चेंज का इफेक्ट देना सिखाया, मतलब the change in policy resulting from Resulting from application of IND AS and that IND AS provide specifically transition provision. मतलब IND AS ने आपको ट्रांजिट करना सिखाया है, तो IND AS के कहने पे चेंज किया और IND AS ने चेंज का इफेक्ट देना सिखाया, तो फॉलो द IND AS। अच्छा, IND AS के कहने पे चेंज किया लेकिन IND AS ने चेंज का इफेक्ट देना नहीं सिखाया, तो आपको पॉलिसी अप्लाई करनी पड़ेगी रेट्रोस्पेक्टिवली। और अगर आपने चेंज खुद से किया है, याद है एक और तरीका था चेंज करने का, if you feel you will result in more relevant level information, तो अगर वैसे चेंज किया है तो again you will give the effect retrospectively. अब रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट देने का मतलब क्या होता है? तो स्टैंडर्ड बोलता है whenever you are giving retrospective effect, आपको बैलेंस शीट में एक एक्स्ट्रा बैलेंस शीट का कॉलम बना के देना पड़ेगा, और वो होता है डे वन का प्रीवियस ईयर। सपोज आपका करंट ईयर इज 21 22, तो आपका प्रीवियस ईयर क्या हो गया 2021, और प्रीवियस ईयर का डे वन दैट इज 1/4/20। इस दिन का भी आपको एक ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देना पड़ेगा। तो रेट्रोस्पेक्टिव के अंदर जो भी प्रीवियस ईयर के फिगर्स है वो प्रीवियस ईयर के कंपैरेटिव में चेंज कर देंगे, जो भी प्रीवियस ईयर के पहले के फिगर्स है उसका इफेक्ट अपन ओपनिंग बैलेंस शीट में देंगे। इसके ऊपर दो क्वेश्चन अपन वो करेंगे, चिंता मत करना, ठीक है। उसके बाद फिर वो बताया हुआ है लिमिटेशन वगैरह कि कभी कभी रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन पॉसिबल नहीं होता है, जब से पॉसिबल है तब से कर लेना, और क्या, खत्म कहानी। फिर आते हैं अकाउंटिंग एस्टिमेट के ऊपर, ये पॉलिसी की बारी थी, ठीक है। फिर आता है अकाउंटिंग एस्टिमेट के ऊपर। एस्टिमेट क्या होता है? जहां जजमेंट इन्वॉल्व है उसको एस्टिमेट बोलते हैं, ठीक है। अब क्या एस्टिमेट भी चेंज हो सकता है क्या? यस, नया इंफॉर्मेशन आया, ज्यादा एक्सपीरियंस आया, न्यू डेवलपमेंट आया, तो it can change. But the more important part is अगर चेंज हुआ तो इसका अकाउंटिंग प्रोस्पेक्टिवली होता है। You can not give the effect retrospectively, you should give the effect prospectively. मतलब जिस दिन से चेंज हुआ उस दिन के बाद के फिगर चेंज हो गया, पहले का कुछ चेंज नहीं करने का, ठीक है। उसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अगर एस्टिमेट चेंज हुआ तो क्या प्रायर पीरियड के फिगर चेंज कर सकते हो क्या? मैंने अभी बताया नहीं कर सकते, it is not a prior period error थोड़ी ना ही है। उसके अलावा change in the basis of measurement, जैसे रीवैल्यूएशन मॉडल या कॉस्ट मॉडल, ये चूज करना, ये पॉलिसी है कि एस्टिमेट है, तो ये पॉलिसी है, आपने देखा था ना पॉलिसी के एग्जांपल में। उसके अलावा कभी कभी किसी ट्रांजेक्शन के लिए समझ नहीं आ रहा है कि ये पॉलिसी है कि एस्टिमेट है, तो उसको क्या ट्रीट करना, उसको एस्टिमेट ट्रीट कर लेना, ठीक है। इतना काम का बात नहीं है, बट ठीक है, आगे बढ़ जाना। फिर आता है एरर्स। Now what is the meaning of error? Error मतलब गलती, गलती, omission and misstatement of one or more prior period. गलती भी कब की होनी चाहिए? करंट ईयर की नहीं, प्रीवियस ईयर की होनी चाहिए, या प्रीवियस ईयर के पहले की होनी चाहिए। क्यों? अरे करंट ईयर की गलती करंट ईयर में मालूम पड़ जाए तो गलती तो ना रही। तुम समझ रहे हो कि अगर सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसको भूला नहीं बोलते, वैसे ही बोलता है गलती होनी चाहिए प्रीवियस ईयर उसके पहले की। गलती क्यों होती है? Because of failure to use और misuse the reliable information, जो उस समय थी आपने लेकिन यूज नहीं करी। अब एरर के टाइप्स क्या क्या होते हैं? मैथमेटिकल एरर, 10 को 1 गिन लिया, 1 को 10 गिन लिया। Mistake in apply policy, asset liability को ऑफसेट नहीं करना था कर दिया। Misinterpretation of facts, adjusting को नॉन एडजस्टिंग मान लिया, वाइस वर्सा। या फिर ओमिशन, कोई चीजें रिकॉर्ड करना ही भूल गए, या फिर फ्रॉड, चोरी चकारी, है ना।
ये सब एरर होता है। लेकिन एरर का इफेक्ट कैसे देना है, देखो अगर वो बोलता है एरर कब का है, अगर एरर प्रीवियस ईयर का है तो प्रीवियस ईयर के कंपेरेटिव में चेंज कर देने का, है ना। अगर एरर प्रीवियस ईयर के भी पहले का है तो फिर आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के वहां चेंज करना पड़ेगा, सिंपल, पहला चीज। सेकंड चीज, अब एक और एरर का बात करता है, that is error of classification. What is the meaning of classification का एरर? मतलब आपने किसी चीज को करंट के बदले नॉन करंट में दिखा दिया, कोई फाइनेंस एक्सपेंस को आपने अदर एक्सपेंस में दिखा दिया, उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन का एरर। अमाउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ क्लासीफाई रॉन्ग हेड में कर दिया है। तो उस केस में अगर क्लासिफिकेशन का एरर बैलेंस शीट के आइटम का है, भले वो प्रीवियस ईयर का हो, लेकिन अगर क्लासिफिकेशन का एरर किसी बैलेंस शीट का आइटम में हुआ है तो आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देना पड़ेगा, भले ही एरर सिर्फ प्रीवियस ईयर का हो फिर भी। लेकिन अगर क्लासिफिकेशन का एरर आपके प्रॉफिट एंड लॉस के आइटम का है, है ना, तो उस केस में आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देगा, देने का जरूरत नहीं है। ध्यान रखना, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके ऊपर कोई एक आध दो थियरी क्वेश्चन भी आते हैं। तो ये आपके IND AS 8 के हो गए सारे कंसेप्ट खत्म। अब अपन आएंगे इसके क्वेश्चंस की तरफ, फटाफट से आ जाओ। IND AS 8 के क्वेश्चन को अपन अभी कर देते हैं, कर देते हैं, कर देते हैं, सरक सरक सरक, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, फटाफट से आ जाओ। तो इसमें ना दो क्वेश्चन काम के हैं, मतलब एग्जाम के पहले ये दो क्वेश्चन देख के चले जाना, बाकी क्वेश्चन आपके कंसेप्ट से बन जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो काम का है वो इलस्ट्रेशन नंबर 17 है। सुनना क्या बोलता है, बोलता है हम इन्वेंट्री वैल्यूएशन कर रहे थे, पहले हम फीफो फॉलो कर रहे थे, अब हमको फीफो नहीं पसंद, अभी तो हम जाएंगे वेटेड एवरेज के अंदर। ऐसे ही बोलता है ना, prior to the change FIFO follow कर रहे थे, अब हमको चाहिए वेटेड एवरेज, ठीक है, वेटेड एवरेज चाहिए अभी। तो उस केस में क्या करेंगे, पॉलिसी का चेंज है तो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट देना पड़ेगा। अब आपको 2 साल के प्रॉफिट एंड लॉस का कॉलम दिया हुआ है। देखो प्रॉफिट एंड लॉस में कोई ओपनिंग वाला नहीं बनता है, ओपनिंग बनता है तो बैलेंस शीट के लिए बनता है। प्रॉफिट एंड लॉस में दो ही कॉलम बनेगा, करंट ईयर प्रीवियस ईयर। सिर्फ प्रीवियस ईयर में यू will write restated. अब सर चेंज का इफेक्ट कैसे रहेगा, देखो क्या बोलता है वो। वो बोलता है कि अगर आप वेटेड एवरेज ही फॉलो करते हैं तो उस केस में आपकी थर्टी फर्स्ट मार्च 11 के जो क्लोजिंग इन्वेंट्री है वो 10 लाख से ज्यादा होती है ना, इस साल की इन्वेंट्री 15 से ज्यादा होती, 13 की इन्वेंट्री 20 से ज्यादा होती। तो इसको आप कैसे सॉल्व करने का है, तो इसका मैंने आपको एक हिंट दिया था, वो स्वाति ने एकदम करेक्ट आंसर किया है। वो हिंट था कि आप छोटा छोटा ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर कर लो, ठीक है। For example I show it to you, trading account कैसे बनाएंगे दिखाता हूँ रुको आपको। ये देखो फिर गरीबी दिखाता रहता है। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने का तरीका आपको दिखाता हूं मैं, ये देखो, हम्म, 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 ये रहा देखो। जैसे फॉर एग्जांपल ट्रेडिंग अकाउंट बनाओगे तो अगर आपका इस साल का क्लोजिंग इन्वेंट्री ज्यादा होता तो आपका जीपी ज्यादा होता इतने से, अगर इस साल का क्लोजिंग ज्यादा है तो नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग भी ज्यादा होता, और फिर क्लोजिंग बोला 15 से ज्यादा है तो जीपी पे इंपैक्ट सिर्फ 5 का आता। इस साल का क्लोजिंग ज्यादा है तो अगले साल का ओपनिंग इतना ज्यादा होता, क्लोजिंग इतने से ज्यादा है, बताया हुआ क्वेश्चन में जीपी आता है इंपैक्ट का 5 का। तो अब इसका इंपैक्ट क्या होता, अगर आपके प्रीवियस और करंट ईयर में क्लोजिंग और ओपनिंग चेंज हो जाते तो आपका सीओजीएस भी चेंज होता। तो सीओजीएस चेंज होके देखो ओपनिंग का होता है पॉजिटिव इंपैक्ट, तो जितना भी ओपनिंग ज्यादा है उतना ऐड करना, जितना क्लोजिंग ज्यादा है उतना माइनस करना, बिकॉज इसका फॉर्मूला क्या होता है, opening plus purchase minus closing, तो क्लोजिंग माइनस करते हैं तो क्लोजिंग जितना भी बड़ा वो माइनस कर देना, आपको मिलेगा रिवाइज्ड सीओजीएस, बराबर। तो अगर आपके सीओजीएस चेंज होता तो आपका जीपी भी दोनों साल में चेंज हो जाता, बराबर। एक्सपेंस आपको दिया हुआ है, प्रॉफिट भी आपको मिल जाता। अब इस क्वेश्चन में एक और चीज बोला हुआ है कि statement of changes in equity का भी एक्सट्रैक्ट बना के दो। अब यहां का आपको रिटेन अर्निंग्स का प्रीवियस ईयर के डे वन का बैलेंस दिया हुआ है 423, तो मैं बोलूं प्रीवियस ईयर के डे वन का इंपैक्ट प्रॉफिट एंड लॉस में तो नहीं आया, लेकिन आपके एसओसी में आना चाहिए क्योंकि वो बैलेंस शीट का आइटम है। तो प्रीवियस ईयर के डे वन पे आपका जीपी भी 10 से ज्यादा होना चाहिए था, बराबर। तो आपने जीपी पहले 10 से बढ़ाया, उसके अलावा आपको मिला रीशेडेड प्रॉफिट प्रीवियस ईयर के डे वन का, फिर जो दो साल के करेक्ट प्रॉफिट है वो आप रिकॉर्ड करोगे तो आपको मिलेगा आज का करेक्ट वाला retained earnings. Simple, that's it. I hope this is clear to everyone. वो, वो था क्वेश्चन नंबर 17 if I am not wrong. Yes, ये 17 होना चाहिए, 13 नहीं, 17, 17। अब आप बनाएंगे इलस्ट्रेशन नंबर 18 के ऊपर, second important question of this chapter, illustration number 18। देख लो क्या बोलता है वो। वो बोलता है कि हमारे पास during 14-15 Cherry Limited discovered that some products had been sold during 13-14 which were incorrectly included in the inventory at 6500. इसका मतलब आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड। अगर आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इन्फ्लेटेड है, क्यों? क्योंकि आपने कुछ माल बेचा और इन्वेंट्री से बाहर ही नहीं किया, तो आपका इसका मतलब है प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड। अगर आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड तो आपका करंट ईयर का ओपनिंग इज आल्सो इन्फ्लेटेड। जब ऐसा हो जाए तो आपके करंट ईयर के सीओजीएस में चेंज आएगा ना। तो देखो मैंने यहाँ निकाल के दिया हुआ है कि चेंज कैसे आएगा, मैंने पहले बताया हुआ है प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड बाय 6500। तो जब क्लोजिंग ज्यादा था, जो कि ज्यादा नहीं होना चाहिए था, तो आप क्लोजिंग कम करोगे, क्लोजिंग कम करोगे तो जीपी भी कम होएगा। सिमिलरली करंट ईयर का ओपनिंग इज इन्फ्लेटेड, तो ओपनिंग अगर कम करोगे तो आपका जीपी बढ़ेगा। ओपनिंग कम करने का मतलब एक्सपेंस कम करना होता है, तो जीपी बढ़ जाता है। तो again here you will compare the correct COGS, COGS में फर्क पड़ेगा, बस पीबीटी मिलेगा, टैक्स लगाना, पैट मिल जाएगा आपको। इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो इस क्वेश्चन में आपको नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह भी दिया हुआ है, तो आपको ईपीएस भी निकालना पड़ेगा करेक्ट वाला। तो जितना भी प्रॉफिट आएगा डिवाइड बाय द शेयर्स 5000, तो आपको करेक्ट ईपीएस भी मिलेगा 2 साल का। बस यहां भी आप एसओसी का एक्सट्रैक्ट बना के देना, यहाँ एसओसीई में दो कॉलम आएंगे, एक कैपिटल का और एक अदर इक्विटी का। तो जो भी करेक्ट वाला प्रॉफिट है बस वो रिकॉर्ड कर लेना। तो जो करेक्ट प्रॉफिट है 16,800, nine thousand, nine four five zero, तो करेक्ट प्रॉफिट आप रिकॉर्ड कर लेना 9450, 16,800, दैट्स इट। ये दो क्वेश्चन IND AS 8 में आप सॉल्व करके चले जाना, ये दो क्वेश्चन से क्वेश्चन आना होगा तो आ जाएगा, बराबर। बाकी सब मेरे ख्याल से इतना क्रिटिकल कुछ है नहीं उसके अंदर। यस, ठीक है। <coughs> Question number 2 you can just read.
एक रीडिंग दे सकते हो, एमटीपी नवंबर 21 का क्वेश्चन है, एलडीआर नहीं है, बस एक स्मॉल रीडिंग देने में कोई हार्म नहीं है इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो बस वही क्वेश्चन है। उसके अलावा जैसे 8 मैंने बताया, 2 क्वेश्चन करना और एक क्वेश्चन को रीड दे देना, उतना भी ज्ञान आपका काम एग्जाम के पहले हो जाता है भाई साहब। Is this clear to everyone? Yes. तो आपको ऐसा स्मॉल स्मॉल ट्रिक्स मालूम पड़ेगी। चलो अब आएँगे अगले IND AS पे। अगले IND AS पे आते हैं, that is IND AS 10, events after the reporting period. सुनना, इसका लॉजिक पहले समझ लो, क्या है इसका लॉजिक। सपोज आपका करंट फाइनेंशियल ईयर इज 21-22, ठीक है। सपोज आपका आ, लेकिन ये साल का जो फाइनेंशियल्स है वो अप्रूव कब होता है आपका? अप्रूव होता है वो फोर्टीन अगस्त को, मैंने ऐसा मान लिया। तो जो भी पीरियड्स होते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर फोर्टीन अगस्त तक, इसको कहते हैं events after the reporting period. क्या कहते हैं इसको? Events after the reporting period. सबको समझ में आता है ये वाला पार्ट? बस इतना सिंपल सा लॉजिक है इसका, खत्म कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। वो यही बोलता है इवेंट्स दैट ऑकर बिटवीन, और ये इवेंट्स फेवरेबल भी हो सकते हैं, अनफेवरेबल भी हो सकते हैं, that occur between end of reporting period and the date when FSR approve, उसको बोलते हैं events after the reporting period. आगे बढ़ जाते हैं, फिर आते हैं टाइप्स ऑफ इवेंट्स। या तो हो सकता है एडजस्टिंग इवेंट या फिर हो सकता है नॉन एडजस्टिंग इवेंट। सर इसका मतलब क्या होता है? एडजस्टिंग का मतलब ऐसे इवेंट जो आपको यहां मालूम पड़े, इन इसके बीच में मालूम पड़े, लेकिन इसकी कंडीशन पहले भी एग्जिस्ट करती थी, है ना, उसको बोलते हैं adjusting event. Provides evidence of condition that existed at the balance sheet date, है ना। और नॉन एडजस्टिंग के अंदर क्या होता है, आपको मालूम पड़ा इवेंट बाद में, यहां आपको इवेंट मालूम पड़ा इधर, इसकी कोई भी कंडीशन यहां एग्जिस्ट नहीं करती थी, उसको बोलते हैं नॉन एडजस्टिंग इवेंट। अगर एडजस्टिंग इवेंट है तो क्या करेंगे, प्रीवियस के फाइनेंशियल में जाके एडजस्ट करेंगे, और अगर नॉन एडजस्टिंग है तो सिर्फ और सिर्फ मटेरियल होगा तो डिस्क्लोज कर देंगे। बस इतना आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा स्पेशल केसेस, डिविडेंड सुनना, सपोज इस साल का प्रॉफिट है, आपने डिविडेंड नेक्स्ट ईयर अनाउंस किया है, ठीक है, तो इसका आप हमेशा नॉन एडजस्टिंग ट्रीट करोगे और इसका आप सिर्फ डिस्क्लोजर दोगे नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर। इसको हम पहले प्रपोज डिविडेंड कहा करते थे, प्रपोज डिविडेंड आप बैलेंस शीट में कभी रिकॉर्ड नहीं करते हो, ध्यान रखना। उसके अलावा अगर कोई भी ऐसा इवेंट है जो आपका गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट करता है, if the going concern assumption is affected you will treat it like adjusting event even if it is non adjusting. Suppose fire लग गया फिफ्थ अप्रैल को, तो अप्रैल में फायर लगा, तो फायर लगने के बाद ना बताएगा आपको कि मैं लगने वाला हूं, लग गया बराबर, तो फायर लगी, इसकी एग्जिस्ट कंडीशन तो नहीं थी पहले अपने पास, फिर भी, लेकिन फायर लगने के बाद अगर गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट हो गया तो you will treat like adjusting event और अपने सारे figures you will not prepare on accrual basis, you will prepare the balance sheet on realisation या लिक्विडेशन बेसिस, ध्यान रखना। अगर गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट नहीं होता है तो अगर मटेरियल है तो डिस्क्लोज कर देना, मटेरियल नहीं है तो डिस्क्लोज करने का जरूरत नहीं है। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है ये वाला part, long term loan arrangement वाला part. Now what is the meaning of this, इसका चलो अपन एग्जांपल समझने का ट्राई करते हैं।
Let me take one good example for this. देखो क्या बोलता है, लॉन्ग टर्म लोन अरेंजमेंट, ठीक है। इसका थोड़ा सा लिंकेज IND AS 1 के साथ है। अब मैंने IND AS 1 आपको पढ़ाया नहीं है, मैं बाद में पढ़ाऊंगा आपको IND AS 1, बट समझ लो आपको पता है IND AS में कंसेप्ट है ब्रीच वाला, उससे थोड़ा लिंकेज है, बट अभी एक बार फिलहाल नहीं लिंक करेगा तो भी चल जाएगा। सुन लो क्या बोलता है। सपोज आपके पास एक लोन था जो आपने इस दिन पे लिया, 10 ईयर्स का लोन था, 10 ईयर्स का था तो नॉन करंट लोन था, ठीक है। अब मैं कहता हूं फोर्टीन को ब्रीच हो गया, ब्रीच हो गया तो लोन बन गया करंट। क्या बन गया लोन? करंट बन गया। अच्छा, अब थर्टी फर्स्ट मार्च को अगर आपने कुछ भी ग्रेस पीरियड का बात नहीं किया है तो लोन करंट ही रहेगा, ठीक है। Loan will stay as current only thirty first March को, क्योंकि ब्रीच किया आपने, ना कोई कंडीशन रिमूव करने का बात किया और ना ही कोई ग्रेस पीरियड मांगा, तो लोन करंट ही रह जाएगा। अब होता क्या है, after the year end but before the date of approval of FS, year end था थर्टी फर्स्ट मार्च, अप्रूवल हुआ फोर्टीन अगस्त को, इन दोनों के बीच में ऑन फिफ्थ में हमने क्या किया, कंडीशन रिमूव करवा दी। ये जो ब्रीच हुआ ना, ये कंडीशन, ये कंडीशन रिमूव करवा दी, या फिर ग्रेस पीरियड 12 महीने से ऊपर का ले लिया हमने, बराबर। तो इस इवेंट को IND AS में कहते हैं, भले ही इसकी कोई भी कंडीशन पहले एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, फिर भी आप इसको एडजस्टिंग मानोगे एज पर IND AS। मतलब एडजस्टिंग मानने का मतलब है कंडीशन रिमूव हो गई तो लोन नॉन करंट बन गया ना, तो आप ईयर एंड पे भी इसको नॉन करंट ही मानोगे, ऐसा है, बस ध्यान रखना। तो अब IND AS 10 और IND AS 1 में फर्क क्या है? IND AS 1 में जो ग्रेस पीरियड है वो हम ईयर एंड के पहले ले लेते हैं, है ना, बैलेंस शीट के पहले ले लेते हैं बात बात। IND AS 10 में जो ग्रेस पीरियड की बातें हैं या जो भी कंडीशन रिमूव करने की बातें हैं वो ईयर एंड से लेकर अप्रूवल ऑफ एफएस के बीच में आती है, ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई भी कंडीशन रिमूव हुई है जिसकी वजह से लोन नॉन करंट बन जाता है तो इसको एडजस्टिंग इवेंट मान लेना और ईयर एंड पे भी इसको नॉन करंट ही बोल देना, फिर बस इतना आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा एक और एक्स्ट्रा केस है विच इज फॉर इन्वेंटरीज, ठीक है, इन्वेंट्री का केस एक्स्ट्रा ध्यान रखना। मैंने समरी बना के रखा है, ये आपको है ना बहुत काम आएगी समरी इन्वेंट्री के लिए, ध्यान रखना, ठीक है। अब वो क्या बोलती है समरी, ध्यान से सुनना। इन्वेंट्री वाले केस में अगर NRV falls after the reporting period, भले ही इसके गिरने की कोई भी कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, फिर भी आप इसको एडजस्टिंग मानोगे, ठीक है। तो इसमें तीन केस है। सपोज एनआरवी गिरी ईयर एंड के बाद, अगर इसकी कंडीशन बैलेंस शीट पे एग्जिस्ट कर रही थी तब तो एडजस्टिंग ही होगा। अगर इसकी एनआरवी गिरने की कंडीशन बैलेंस शीट पे एग्जिस्ट नहीं कर रही थी और फिर भी ईयर एंड के बाद एनआरवी गिर गई तो भी आप एडजस्टिंग मानोगे। लेकिन इसमें एक और केस है, अगर एनआरवी गिरती है due to some water leakage या फिर ड्यू टू अ फायर, और वो फायर आपके ईयर एंड के बाद ऑकर हुआ था, तो फिर एनआरवी का गिरना is a non adjusting event. ध्यान रखना ये वाला पार्ट। आपको जब मैंने पढ़ाया था तो बताया भी था ये चीज कि वापस से इन्वेंट्री की एनआरवी गिर जाती है, एनआरवी गिरने की कंडीशन ईयर एंड पे एग्जिस्ट कर रही थी, एडजस्टिंग इवेंट। अच्छा, एनआरवी गिर जाती है, कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, ऐसे ही गिर गई एनआरवी, है ना, एडजस्टिंग इवेंट। अच्छा, एनआरवी गिर जाती है, क्यों गिरी?
क्योंकि ईयर एंड के बाद फायर या वाटर लीकेज हुआ तो नॉन एडजस्टिंग इवेंट। ये समरी ध्यान रखना बस, ठीक है, क्लियर, खत्म हो गया बस। IND AS 10 में पढ़ने वाले पार्ट इतने ही है आपके लिए। अब सीधा आप आओगे जंप मार के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन के अंदर भी यहाँ भी गिनती के तीन चार दो तीन एक क्वेश्चन है जो बताऊंगा आपको, करके चले जाना वो वाले क्वेश्चन, ठीक है, बताता हूँ रुको। सबसे पहला जो आपको करने वाला क्वेश्चन है, आ, नहीं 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 नहीं, that is this question, illustration question number two, MTP RTP past paper का सेक्शन है, है ना। ये इलस्ट्रेशन नंबर टू क्या बोलता है, ध्यान से सुनना। ये वही वाला पार्ट है जहां इन्वेंट्री की वैल्यू ईयर एंड के बाद गिर जाती है, अपने को एडजस्टिंग मानना होता है उसको। सुनो क्या बोलता है, बोलता है अपने पास टेन लैक्स कॉस्ट था, ट्वेल्व मिलियन इसकी सेलिंग प्राइस थी, तो अपने कॉस्ट पे रखा, ठीक है। आगे फिर बोलता है फिफ्टीन अप्रैल को ईयर एंड के बाद एनआरवी हो गई सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, तो ईयर एंड के बाद गिरी, ऐसा बोला क्या वाटर की वजह से फायर की वजह से गिरी? नहीं, नॉर्मली गिरी, एडजस्टिंग इवेंट मानना है। तो आप इन्वेंट्री को राइट डाउन करोगे 2.5 से और रिकॉर्ड करोगे 7.5 के ऊपर, मतलब 10 के बदले आप 7.5 पे रिकॉर्ड करोगे, पहला चीज। सेकेंड ईयर में अगले साल इन्वेंट्री की वैल्यू वापस से बढ़ गई, तो आप, आपको पता है मैंने IND AS 2 में कंसेप्ट करवाया था, अगर इन्वेंट्री की वैल्यू दोबारा बढ़ जाती है तो जो आपने पहले का लॉस बुक किया हुआ है उतना आप रिवर्स कर सकते हो। तो कैरिंग अमाउंट 7.5 से एनआरवी 10.5 होगी, तो रिवर्सल तीन का दिख रहा है, लेकिन आप तीन नहीं कर सकते, मैक्सिमम जितना बुक किया उतना रिवर्स कर सकते हो, तो आप कितना 2.5 का रिवर्सल कर सकते हो। तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट हो जाएगी 10 मिलियन। तो ये क्वेश्चन एलडीआर क्यों है, है बड़ा सिंपल, लेकिन ये क्वेश्चन है IND AS 2 plus IND AS 10, दोनों का कॉम्बिनेशन क्वेश्चन है ये, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। I hope you understand this point. खत्म कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, अगेन अ शानदार क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज्यादा लाइकली होते हैं, रीजन बीइंग चार केस, हर केस का दो दो मार्क, आठ मार्क का क्वेश्चन। क्या बोलता है देख लो, देखो दो बार मॉक टेस्ट में आया और एक बार एग्जाम में भी आया हुआ है। सबसे पहले बोलता है हमने एक आर्बिट्रेशन अवार्ड जीता जिसकी कंडीशन पहले एग्जिस्ट कर रही थी, है ना, और ये फेवरेबल इवेंट है, इसलिए हमने इसको कंसिडर नहीं करा है। भाई events after the reporting period में फेवरेबल और अनफेवरेबल दोनों कंसिडर होते हैं, तो ये एडजस्टिंग इवेंट ही होगा। सिर्फ फेवरेबल है इसका मतलब ये नहीं कि नॉन एडजस्टिंग है ये। Events after the reporting period में फेवरेबल अनफेवरेबल दोनों कंसिडर होते हैं, बराबर। अच्छा, उसके बाद दूसरा वाला पार्ट इन्वेंट्री है, इन्वेंट्री की वैल्यू ईयर एंड के बाद गिर जाती है, फाइव थाउजेंड से हो गई फोर थाउजेंड, फर्क नहीं पड़ता, इट इज एडजस्टिंग इवेंट। उसके बाद डेटर्स है, डेटर्स पे हमने पहले केस किया था ईयर एंड के पहले, बाद में हो गया इंसॉल्वेंट, तो पहले केस चल रहा था, इंसॉल्वेंसी इज एन, अपने को एडिशनल इंफॉर्मेशन मिला, इसकी कंडीशन पहले भी एग्जिस्ट कर रही थी, तो ये भी एडजस्टिंग इवेंट। आखिर में आता है ये वाला पार्ट, बोलता है कि हम रिस्ट्रक्चरिंग करने वाले हैं, बराबर, बट इसका कोई फॉर्मल प्लान रेडी नहीं है, और ये हमने अनाउंस वगैरह भी कब किया, ईयर एंड के बाद किया हुआ है, subsequent to the year end, है ना। सोच रहे रिस्ट्रक्चरिंग करेंगे तो इसका एक प्रोविजन बनता है, लेकिन ये अनाउंस भी ईयर एंड के बाद किया हुआ है और कोई फॉर्मल प्लान वगैरह भी नहीं बनाया है, तो ये एक नॉन एडजस्टिंग इवेंट होगा। सिर्फ मटेरियल होगा तो आप क्या कर सकते हो, उसको डिस्क्लोज कर सकते हो, दैट्स इट, खत्म कहानी। तो ये चार पार्ट का क्वेश्चन हो गया अपना। अब आता है एक शानदार question, that is question number 4। आधे लोग का ये इसी क्वेश्चन में दिमाग खराब होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं रिवाइज करने का ट्राई करता हूँ आपको, बट राइटिंग प्रैक्टिस देखो लिखा भी है मैंने, please write and practice in all revisions, writing practice is going to be the key in this question. सुनना क्या बोलता है वो, मैं आपको है ना पढ़ाता हूँ क्वेश्चन में क्या बोलता है। बोलता है पहले हमारे पास एक असेट था 1/4/16 से, ठीक है, और इसमें ईयर एंडिंग दिसंबर है, ठीक है। तो 1/4/16 का आपके पास असेट था, ठीक है, और 1/4/16 से आपके पास असेट था, 1/1/16 से सॉरी, तो ईयर एंडिंग 31 दिसंबर 19 बाद आते फिर इन लोग, ठीक है, 19 आपका ईयर एंड हो गया। अब बोलता है कि ईयर एंड के बाद, ईयर एंड के बाद कुछ वाटर लीकेज वगैरह हो गया, कुछ वाटर लीकेज वगैरह हो गया। और वाटर लीकेज क्यों हुआ? बिकॉज एक स्ट्रक्चरल फॉल्ट था जो पहले से एग्जिस्ट करता था, एक स्ट्रक्चरल फॉल्ट था जो पहले से एग्जिस्ट करता था, उसकी वजह से वाटर लीकेज हो गया, ठीक है। इसका मतलब वाटर लीकेज भले ही जैन में हुआ है, लेकिन इसकी कंडीशन पहले एग्जिस्ट करती थी, क्योंकि स्ट्रक्चरल फॉल्ट मतलब डे वन से वो फॉल्ट था, उस डे वन की फॉल्ट की वजह से बाद में वाटर लीकेज हुआ। तो ये भले ही आपको लगता है कि वाटर लीकेज बाद में हुआ, but it was due to a structural fault. तो ये जैन में जो इवेंट हुआ it is an adjusting event. तो वो बोलते हैं एडजस्टिंग इवेंट है ना, तो आपको इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी पड़ेगी। तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग मैं 2020 में नहीं करूंगा, मैं 2019 में करूंगा, ईयर के एंड पे, बराबर। तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग के लिए इन्होंने रिकवरेबल अमाउंट आपको दिया हुआ है। आपको क्या क्या चाहिए, आपको है ना कैरिंग अमाउंट भी चाहिए रहता है, बराबर। तो देखो इन्होंने निकाला हुआ है, दिखाता हूँ कैसे निकाला हुआ है, ये रहा, देखो मैंने टाइमलाइन बना के किया हुआ है पूरा क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। क्या बोलता है देख लो, क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर 2016 में परचेस किया, मतलब बनाया वगैरह जो भी किया, फिर 2019 में इस साल, अब ये ईयर एंड है, 2020 में डैमेज वगैरह हुआ due to structural fault, that means it existed from day one, तो एडजस्टिंग इवेंट है। तो इंपेयरमेंट टेस्ट इसी साल के एंड पे करनी पड़ेगी। तो इंपेयरमेंट टेस्ट का दो अमाउंट चाहिए, कैरिंग अमाउंट और रिकवरेबल अमाउंट। कैरिंग अमाउंट निकालना ही यहाँ थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है, क्यों? आपको डे वन पर लाइफ दिया हुआ है, तो आपने कितने साल विल डेप्रिशिएट, 2016, 2017, 2018, 2019, 4 साल डेप्रिशिएट करना है। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने 3 साल डेप्रिशिएट किया है based on the old life, फिर एक रिवाइज लाइफ दिया था 17 ईयर्स का, है ना। तो रिवाइज लाइफ पे डेप्रिसिएशन 2019 में चार्ज कर दिया। एक्चुअली रिवाइज लाइफ पे डेप्रिसिएशन 2020 से आना चाहिए, but they have considered from 2019।
बस वो एक छोटा झोल है इसके अंदर। तो आप तीन साल पहले के डिप्रिशिएट करोगे एज पर थर्टी इयर्स एंड ट्वेंटी नाइनटीन में you will depreciate as per this remaining revised life. ये एक नया पार्ट है, आपको याद रखना है, ये वाला पार्ट याद रख के जाना। तो आपको कैरिंग अमाउंट मिलेगा, रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है, इंपेयरमेंट लॉस है, बुक कर लेना, सिंपल है, बराबर। ये पहला पार्ट हो गया क्वेश्चन का, ये पहला पार्ट था। उसके अलावा बोलता है कि वाटर लीकेज की वजह से हमारी इन्वेंट्री भी डैमेज हो गई। ये सेकंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन है, this is part two of the question. Water leakage की वजह से इन्वेंट्री डैमेज हुई, इन्वेंट्री डैमेज स्ट्रक्चरल फॉल्ट की वजह से नहीं हुई, जो वाटर लीकेज हुआ ना जैन में उसकी वजह से हुई। तो मैंने बताया था ना, इन्वेंट्री के प्राइस में अगर वाटर लीकेज या फायर की वजह से चेंज हो रहा है तो नॉन एडजस्टिंग इवेंट होता है। तो इन्वेंट्री का जो वैल्यू चेंज हुई, it is a non adjusting event, ध्यान रखना, सिंपल, बराबर। बस आपको तीन चीजें पूछी है, सबसे पहले एंट्रीज वगैरह बताओ, उसके अलावा डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट दो पहले वाले पार्ट का, फिर इन्वेंट्री का बात करके बता दो, ठीक है। अच्छा एक और चीज पूछा है, will your answer be different if there was no structural fault and damage to warehouse had caused by the event after thirty first December nineteen. बोलता है अगर स्ट्रक्चरल फॉल्ट नहीं होता तो क्या आपका आंसर डिफरेंट होता? मैं बोलूं हाँ डिफरेंट होता। अगर स्ट्रक्चरल फॉल्ट नहीं होता तो हम इंपेयरमेंट टेस्टिंग थर्टी फर्स्ट दिसंबर को करते ही नहीं, तो हम इस दिन पे इंपेयरमेंट टेस्टिंग करते ही नहीं। देखो मैंने तीनों पार्ट का आंसर आपको दिख के दिया हुआ है। If damage to warehouse was not due to structural fault, non adjusting event होता उस केस में। अच्छा वाटर लीकेज का भी inventory damage is a non adjusting event, ध्यान रखना। तो ये जो एक क्वेश्चन है ना, शानदार क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन बहुत ही क्रिटिकल है, अच्छे से आपको करके जाना ही पड़ेगा ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। एलडीआर मतलब एलडीआर स्क्वायर है ये क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन एक बार जैन ट्वेंटी वन में आया था, लोग हिल गए थे ये क्वेश्चन देखकर, तो करके जाना भाई, तभी तो नया क्वेश्चन था, अभी आपको पता है तो करके जाना चाहिए आपको। चलो उसके अलावा लेट मी सी, एक ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब इसमें भी सेम है, बोलता है इन्वेंट्री थी, इन्वेंट्री का, इन्वेंट्री की वैल्यू गिर गई, एनआरवी गिर गई, बट एनआरवी क्यों गिरी? Because of a fire damage. मैंने बताया था इन्वेंट्री की एनआरवी अगर फायर डैमेज या वाटर लीकेज की वजह से गिरती है ईयर एंड के बाद, तो उस केस में it is a non adjusting event. But इस क्वेश्चन में अकाउंटेंट ने, अकाउंटेंट है तो रायता फैलाई गई, अकाउंटेंट ने एडजस्टिंग मान लिया, नहीं बाबा नहीं, ये नॉन एडजस्टिंग इवेंट होता है, नॉन एडजस्टिंग इवेंट, बस बस इसी के ऊपर है ये वाला पार्ट, तो आप एडजस्ट नहीं करोगे, सिंपल है मेरे ख्याल से। IND AS 10 को भी हमने क्या कर दिया है, क्या कर दिया है, अरे क्या कर दिया है सर, सरक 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 उधर सरक, IND AS 10 सरक सरक कर दिया इसको भी, है ना, शानदार, चलो बहुत ही बढ़िया। अब अपन करेंगे एट कर लिया, टेन कर लिया, अब थर्टी सेवन कर लेते, ठीक है, थर्टी सेवन पे आ जाओ, चलो, क्योंकि वो एट टेन थर्टी सेवन वो थोड़ा ऐसे फ्लो में जाता है अपने लिए, तो इसलिए अपन को साथ में कर लेना चाहिए उसको।
है ना। यस आ जाओ, चलो IND AS 37 शुरू करें क्या? ओ आए अशरफ अली, ये कौन सा सनी देओल था पता नहीं। एनीवेज IND AS 37 पे आ जाओ, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। इसके अंदर भी आपको सारे कंसेप्ट कराऊंगा, कंसेप्ट फोकस करना और जितने मैं क्वेश्चन बताऊं उतने कर लेना, काम बन जाएगा आपका, ठीक है। चलो हंसो मत तुम लोग, ठीक है। ये क्या होता था सर को, मैं तो ऐसा ही हूँ, थोड़ी संकी खोपड़ी है मेरी। एनीवेज आ जाओ इधर। 37 नाम क्या है? प्रोविजंस, कंटिंजेंट लाइबिलिटीज और कंटिंजेंट असेट्स, ठीक है। क्या बोलता है सुन लो। सबसे पहला पॉइंट है डेफिनेशन। डेफिनेशन के अंदर सबसे पहले दिया हुआ लाइबिलिटी का डेफिनेशन। सुनना, लाइबिलिटी का डेफिनेशन क्या बोलता है? बोलता है present obligation, past event where outflow is probable, outflow of resources, बराबर present obligation, past event, outflow of resources. अब आइडियली हमको पढ़ना होता है प्रोविजन का डेफिनेशन, बिकॉज नाम क्या है provision, contingent liability, contingent assets. लेकिन हम पहले लाइबिलिटी के बारे में पढ़ते हैं, उसका रीजन आपको समझेगा बाद में। अब क्या बोलता है प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। सबसे पहले समझते हैं what is the meaning of obligation. तो बोलता है obligation can be of two types, it can be either legal obligation. Legal का मतलब होता है it arises from a contract या फिर लेजिस्लेशन या लॉ, या फिर होता है कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है पास्ट प्रैक्टिस, पॉलिसी या specific statement which has created a valid expectation. For example, मैं हर बार मैराथन लेता हूं, तो आपके माइंड में था ना एक्सपेक्टेशन कि सर ये बार भी लेंगे, कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। आज समझ आ गया सर? हाँ, तो उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। तो ऑब्लिगेशन होता है दो तरह का, एक होता है लीगल, एक होता है कंस्ट्रक्टिव, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है प्रोविजन का definition. A liability with uncertain timing और अमाउंट इज अ प्रोविजन। मतलब लाइबिलिटी में कब भरना है उसकी अनसर्टेनिटी है, या कितना भरना है उसकी अनसर्टेनिटी है, तो वो बन जाएगा प्रोविजन, ठीक है। तो प्रोविजन का रिकग्निशन क्या बोलता है? It is a present obligation, past event, outflow of resources, but reliable estimate. क्योंकि एस्टिमेट लगता है प्रोविजन में तभी तो वो प्रोविजन है। अगर एस्टिमेट नहीं लगता, एग्जैक्टली पता होता तब वो लाइबिलिटी बन जाती ना। ध्यान रखना है वाला पार्ट, ठीक है। उसके अलावा जो काम की बात है वो करता हूं। अगर कोई भी अमाउंट आप अवॉइड कर सकते हो तो उसका प्रोविजन नहीं बनाते हो। एग्जाम्पल, ऐसा कोई खर्चा है जो आप फ्यूचर में अवॉइड कर सकते हो, एग्जाम्पल इंस्पेक्शन वाला खर्चा, ठीक है। इंस्पेक्शन का जो खर्चा है, सपोज गवर्नमेंट बोलता है 5 इयर्स के बाद इंकर करना है, but I can avoid this expense. कैसे सर? एयरक्राफ्ट को बेचकर, प्लेन पे करना इंस्पेक्शन, मैंने वो असेट ही बेच दिया 5 साल के पहले, तो करना पड़ेगा ही नहीं inspection. If that expense can be avoided तो आप उस पर कोई भी प्रोविजन वगैरह बुक नहीं करोगे। उसके अलावा अगर कोई नया लॉ आने वाला है लेकिन अब तक वो नहीं आया है, तो वो नए लॉ का प्रोविजन से तब बुक करना जब वो लॉ वर्चुअली सर्टेन है। अगर वो लॉ के सिर्फ बातें चल रही है कि आएगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, तू होती तो क्या होता, तू होती तो वैसा होता, भाई है क्या नहीं ना, तो कोई प्रोविजन की बात नहीं करने का, ध्यान रखना। आगे जब प्रोविजन रिकॉर्ड करोगे तो मेजरमेंट किस पे करेंगे, जो काम की बात है उस पे करते हैं। सबसे पहले बेस्ट एस्टिमेट बोलता है, प्रोविजन का आपको एस्टिमेट निकालना पड़ता है। अब एस्टिमेट कैसे निकालेंगे, तो अगर लार्ज पॉपुलेशन ऑफ आइटम्स है तो प्रोबेबिलिटी कंसिडर करना पड़ेगा हर एक आइटम का, लेकिन अगर सिंगल आइटम है तो we will consider the most likely outcome. इसका मतलब क्या होता है सर, सपोज आपको वारंटी क्लेम्स आ सकता है, तो आपने वन लाख प्रोडक्ट सेल किए और आने की प्रोबेबिलिटी इज टेन परसेंट, तो you will consider the probability also. But suppose आपको कोई रिवर कंटेमिनेट किया, उसको क्लीन करवाना है, तो या तो क्लीन करवाओगे तो ट्वेंटी थाउजेंड लगेगा या फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लगेगा, मतलब दो कॉन्ट्रैक्टर है, या तो ट्वेंटी वाले को पकड़ेंगे, ट्वेंटी फाइव वाले को पकड़ेंगे, तो we will consider the most likely outcome, ऐसा ध्यान रखना, ठीक है। उसको बोलते हैं बेस्ट एस्टिमेट। फिर आता है प्रेजेंट वैल्यू। क्या प्रोविजन को प्रेजेंट वैल्यू पर रख सकते हो क्या? The answer is yes. Example, अरे अपन करते तो है IND AS टेन के, IND AS सिक्सटीन के अंदर प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग, मतलब जहां जिस प्रोविजन में टाइम वैल्यू इज मटेरियल उसको आप प्रेजेंट वैल्यू पे ला सकते हो, ठीक है। उसके अलावा तीसरा पॉइंट रिस्क एंड अनसर्टेनिटीज, क्या कंसिडर करनी चाहिए? The answer is yes. अगर सपोज फॉर एग्जांपल, मैंने एग्जांपल देता हूं क्लास के अंदर, सपोज सैमसंग है, सैमसंग, सैमसंग का एक फोन ब्लास्ट हो गया, तो उसको पता है ना फोन ब्लास्ट होने के बाद वारंटी क्लेम ज्यादा आएंगे, तो क्या इस रिस्क को कंसिडर करना चाहिए क्या प्रोविजन बनाते समय? The answer is yes, आपका प्रोविजन का अमाउंट बढ़ना चाहिए, बराबर। आगे फ्यूचर इवेंट्स है ना, अगर फ्यूचर में ऐसे कोई इवेंट्स है जिसकी वजह से आपका प्रोविजन का अमाउंट गिर सकता है, तो क्या मैं उस फ्यूचर इवेंट को कंसिडर करूंगा क्या? तो वो बोलता है इसको आप कंसिडर तब करना जब एविडेंस अवेलेबल है। सपोज ऐसा लगता है कि टेक्नोलॉजी आएगी उससे आपका प्रोविजन गिर जाएगा, तो अगर टेक्नोलॉजी आ चुकी है तो प्रोविजन गिराना, अगर वो अब तक अंडर कंस्ट्रक्शन है, आ भी सकती है नहीं भी आ सकती है, कोई एविडेंस अवेलेबल नहीं है, तो आप कोई भी प्रोविजन को चेंज नहीं कर सकते। उसके अलावा असेट को बेचकर जो भी पैसा आने वाला है उसको आप कभी भी प्रोविजन में कंसिडर नहीं करोगे। इसका मतलब फॉर एग्जांपल सपोज आप कंपनी बंद करने वाले हो, क्लोजर कॉस्ट अगर टेन लैक्स और प्रॉपर्टी बेच के दो लाख रुपए आने वाला है, तो आप नेट प्रोविजन एट लैक्स का नहीं बुक करोगे, आप प्रोविजन दस लाख के बनाओगे, इसको आप कंसिडर नहीं करते प्रोविजन बनाते समय, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा यूज ऑफ प्रोविजन, प्रोविजन जिस पर्पस के लिए क्रिएट किया उसी पर्पस के लिए यूज करना, अगर प्रोविजन रिक्वायर्ड नहीं है तो रिवर्स कर देना, ठीक है। और प्रोविजन क्योंकि एस्टिमेट होता है तो एवरी ईयर के एंड पे रिव्यू करने का, और अगर प्रोविजन को आपने डिस्काउंट कर रखा है तो उसको अनवाइंडिंग भी आपको करना पड़ेगा। उसके अलावा फ्यूचर ऑपरेटिंग लॉसेस, अगर आपको लगता है कि आपके बिजनेस में आपको फ्यूचर में लॉस होने वाला है तो उसका आप प्रोविजन नहीं बनाओगे। सर क्यों नहीं बनाएंगे? क्योंकि this loss can be avoided by closing the business. तुम समझ रहे हो क्या? फ्यूचर लॉसेस में एक तो पास्ट इवेंट नहीं होता है, प्लस ऑब्लिगेशन नहीं है, because we can avoid the same by closing the business, तो इसका कोई प्रोविजन बनता नहीं है। उसके बाद में आता है कंटिंजेंट लायबिलिटी। क्या कंटिंजेंट लायबिलिटी का क्या करते हैं हम लोग? कंटिजेंट लायबिलिटी का तीन डेफिनेशन है, बराबर? कौन से कौन से तीन डेफिनेशन है? वो बोलता है अगर पॉसिबल ऑब्लिगेशन है, बात खत्म, कंटिजेंट लायबिलिटी। पहला definition possible obligation contingent liability. दूसरा डेफिनेशन, अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है arising out of past event but outflow is not probable, outflow probable नहीं है but amount can be estimated, outflow probable नहीं है ना तो कंटिजेंट है। तीसरा, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है पास्ट इवेंट, आउटफ्लो भी प्रोबेबल है बट अमाउंट एस्टिमेट नहीं कर सकते, कंटिजेंट। मतलब मैं बोल दूं जैसे जैसे आपके प्रोविजन के एक एक कंडीशन ब्रीच होते हैं वो कंटिजेंट लायबिलिटी बन जाता है, बराबर। और अगर कंटिजेंट लायबिलिटी है तो क्या करने का, उसको मैक्स टू मैक्स डिस्क्लोज करने का, इतना ध्यान रखना बस, ठीक है। जो काम की बात है उतनी कर रहा हूं। उसके बाद contingent asset, what is the meaning of contingent asset? अगर जैसे आप पे किसी ने केस किया तो it can be liability for you, but अगर आप किसी पे केस कर रहे हो और आपको पैसा मिलने वाला है तो it can be contingent asset, possible asset होता है ये, है ना, जिसका आउटकम ही पता नहीं है, it is dependent on uncertain future events, ठीक है। अब कंटिजेंट असेट है तो क्या किया जाए? अगर कंटिजेंट असेट वर्चुअली सर्टन है, मतलब पक्का पक्का मिलने ही वाला है, तब तो वो कंटिजेंट रहा नहीं ना, तब तो वो असेट बन गया। तो कंटिजेंट असेट अगर वर्चुअली सर्टन होता है तो it is not a contingent asset anymore, it has become an asset, तो उसको रिकॉर्ड कर लेने का। उसके अलावा अगर inflow is probable but not virtually certain, in short अगर परसेंटेज वाइज बताऊं तो अगर मोर देन 95% चांस है तो वो असेट हो गया। अगर 50 से लेकर 95% चांस है, मतलब सर्ट वर्चुअली सर्टन नहीं है बट प्रोबेबल तो है, तो उसको आप डिस्क्लोज कर सकते हो। लेकिन अगर लेस देन 50% चांस है, इनफ्लो इज नॉट प्रोबेबल, तो उस केस में आप डिस्क्लोज या रिकॉर्ड कुछ भी नहीं कर सकते, बस इतना आप ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है रीएम्बर्समेंट। अगर किसी भी खर्चे के लिए आपको रीएम्बर्समेंट प्रॉमिस्ड है तो आप खर्चा कैसे बुक करते हो? एक्सपेंस टू प्रोविजन। तो अगर इस एक्सपेंस टू प्रोविजन के लिए आपको रीएम्बर्समेंट प्रॉमिस किया है तो आप रीएम्बर्समेंट का इनकम और असेट बुक कर सकते हो। कैसे बुक करोगे? तो आप एंट्री मारोगे reimbursement asset to reimbursement income, reimbursement asset to reimbursement income, you can book this, simple, clear है यहां तक। उसके अलावा रीएम्बर्समेंट से तब बुक करने का जब वो वर्चुअली सर्टन हो। अगर वर्चुअली सर्टन नहीं है तो डिस्क्लोज कर देना उसको, if not virtually certain disclose it, if it virtually certain you can record it, बराबर। उसके अलावा ध्यान रखना, जब आप प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस और इनकम दिखाओगे तो नेट ऑफ चलता है, प्रॉफिट एंड लॉस में नेट ऑफ चलता है, सॉरी प्रॉफिट एंड लॉस में चलता है, लेकिन बैलेंस शीट में नेट ऑफ नॉई चलबे, बैलेंस शीट में अलग अलग दिखाना पड़ता है, ध्यान रखना। देखो in PNL can be netted off and presented, reimbursement separate asset in balance sheet, ध्यान रखना, क्लियर। बस खत्म इतना, इतनी बात। आगे onerous contract, what is the meaning of onerous contract? Onerous का मतलब होता है जब आपके unavoidable cost are going to exceed the benefits. For example, अगर मुझे पता है कि मुझे बैच कंडक्ट करनी है, लेकिन बैच में मुझे रेंट लगेगा, बुक्स का खर्चा लगेगा, अब ये सारा खर्चा जितना मैं इनकम कमाने वाला हूं उससे ज्यादा है, तो उसको बोलते हैं ओनरस कॉन्ट्रैक्ट। तो ओनरस कॉन्ट्रैक्ट अगर होने वाला है तो उसका प्रोविजन आज ही बुक कर लेने का। अब प्रोविजन का अमाउंट क्या रहने वाला है? प्रोविजन का अमाउंट या तो आपका जो नेट लॉस है वो रहने वाला है, या फिर अगर कैंसिल करके पेनल्टी भर के निकल सकते हो तो अमाउंट ऑफ पेनल्टी, दोनों में से whichever is lower. For example मेरे कॉस्ट लगेंगे वन हंड्रेड लैक्स, बेनिफिट होएगा सिर्फ नाइनटी लैक्स का, तो लॉस कितना है टेन लैक्स का, पेनल्टी इज फिफ्टीन लैक्स, तो मैं फुलफिल कर लेगा विच एवर इज लोअर, ऐसा तो विच एवर इज लोअर लेने का उस केस में। क्लियर है वाला पार्ट। फिर आता है रिस्ट्रक्चरिंग। रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब होता है, आपने कभी सुना रहेगा बचपन में इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, बराबर, उसको बोलते हैं रिस्ट्रक्चरिंग। मतलब आप बिजनेस करने का तरीका चेंज करते हो या फिर स्कोप ऑफ बिजनेस चेंज करते हो, उसको बोलते हैं रिस्ट्रक्चरिंग। तो रिस्ट्रक्चरिंग पे क्या आपको प्रोविजन बुक करना चाहिए? The answer is yes, only when there is an obligation. और ऑब्लिगेशन कब आता है? जब आपने एक तो प्लान बना लिया है और उसके अलावा आपने इस प्लान को या तो इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया है या फिर इसको अनाउंस कर दिया है, बराबर। प्लान रेडी है एंड या तो इंप्लीमेंट करना शुरू या फिर अनाउंस कर दिया है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा? रिस्ट्रक्चरिंग का प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। अब प्रोविजन का अमाउंट में क्या क्या आएगा वो दिया हुआ है। It will include only the necessary cost, है ना, that is expected to arise from restructuring. इसका मतलब जब रिस्ट्रक्चर करते हो तो दो चीज करते हो, एक तो पुराना वाला धंधा कुछ बंद करते हो और एक नया शुरू करते हो। तो जो भी पुराना बंद करते हो ना, उसका जो खर्चा है उसका प्रोविजन बनाओगे, लेकिन जब नया कुछ शुरू करोगे उसमें मार्केटिंग करोगे, नया सिस्टम खरीदोगे, नए एम्प्लॉयज को रिलोकेट करोगे, ये सब प्रोविजन में आपके नहीं आ सकता, बराबर, ध्यान रखना, डज नॉट इंक्लूड दिस। इसके ऊपर एक क्वेश्चन है वो कराऊंगा तो आपको समझ जाएगा, ध्यान रखना। क्लियर है वाला part? Yes, this was restructuring. इसी के साथ थर्टी सेवन के जितने भी रेलिवेंट कंसेप्ट हैं सारे के सारे हो गए, गो गोवा गॉन, खत्म कहानी। अब आओ क्वेश्चंस के ऊपर। अगेन इसके अंदर भी ज्यादा कुछ क्वेश्चंस वैसे है नहीं, अगर कंसेप्ट ढंग से पढ़े हुए हैं तो क्वेश्चंस आपसे छोटे छोटे ऐसे इजीली बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे दो चार एक क्वेश्चन है जो मेरे को लगता है एग्जाम में आ सकता है। थर्टी सेवन इज वन इंडिया जो बहुत रेयरली पूछता है ऐसा, बहुत रेयरली, लेकिन तुम्हारे टाइम में अगर आना होगा तो जो मैं एक दो क्वेश्चन बता रहा हूँ ना उसमें से आएगा, ठीक है। तो देख लो मैं कौन सा बता रहा हूँ। हम्म, हाँ, सबसे पहले इलस्ट्रेशन नंबर एटीन, इलस्ट्रेशन नंबर एटीन सुन लो क्या बोलता है। वो बोलता है एक तो हम करने वाले हैं रिस्ट्रक्चरिंग, मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूँ। We are going to discontinue the business, restructuring करने वाले हैं, ठीक है। आगे पब्लिक अनाउंसमेंट आपने कब कर दी? फेब में ही कर दी, मतलब ईयर एंड के पहले ही कर दी। अब कर दिया अनाउंसमेंट तो अपने को प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। अब बोलता है इसकी वजह से, अच्छा एक और चीज बोलता है कि आ, अपने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है ये कब ऑथराइज होते हैं? फिफ्टींथ मई को ऑथराइज होते हैं, मतलब यहाँ थर्टी सेवन के साथ IND AS टेन भी आने वाला है। Events after the reporting period adjusting है कि नॉन एडजस्टिंग है, ध्यान रखना। अब वो बोलता है ये जब धंधा बंद कर रहे हो तो five forty lakhs you will incur for termination of old employees, ये आपके प्रोविजन का पार्ट बनेगा।
उसके अलावा बोलता है रीलोकेशन ऑफ एम्प्लॉइज, मैंने बताया था रीलोकेशन वगैरह पार्ट नहीं बनता है, तो ये आपके उसका पार्ट नहीं बनेगा। ये 540 का जो खर्चा है इसका भी एक्चुअल पेमेंट बताया हुआ है, actual termination payments totalling to 520 were made on fifteenth May. जिस दिन फाइनेंशियल अप्रूव हुआ, जिस दिन फाइनेंशियल अप्रूव हुआ उस दिन एक्चुअल में पेमेंट कितना किया आपने 520, तो ये तो IND AS 10 के हिसाब से एडजस्टिंग इवेंट हो गया आपका, तो आप 540 कंसिडर नहीं करोगे, आप 520 कंसिडर करोगे, पहली चीज। सेकंड, फिर बोलता है अपन एक प्रॉपर्टी लीज पे ली थी, अब धंधा बंद कर रहे हैं तो प्रॉपर्टी का लीज रेंट अपने को फ्री में भरना पड़ेगा, तो हमको लगा था 430 भरना पड़ेगा। फिफ्टींथ मई को, मतलब जिस दिन एफएस अप्रूव हो रहा है उसी लास्ट दिन पे आपने पेमेंट 410 का किया है, तो हम 410 कंसिडर करेंगे। मतलब यहाँ IND AS 37 का आप जब कंसेप्ट लिखोगे एग्जाम में तो 37 का आपको रिस्ट्रक्चरिंग का डेफिनेशन, प्रोविजन का डेफिनेशन लिखना पड़ेगा, साथ साथ में आपको IND AS 10 का जो events after the reporting period है उसका एडजस्टिंग का भी डेफिनेशन देना पड़ेगा, और फिर बताना पड़ेगा प्रोविजन पता है कितने का बनेगा, 520 प्लस 410, दैट इज मेरे ख्याल से 930 का प्रोविजन आपका बनने वाला है, if I am not wrong, if I can see 930 lakhs का प्रोविजन बनेगा। तुम समझ रहे हो? और तुमको ये मत बोलना कि तुम ये सब लिख, सर एग्जैक्टली लिख कर आए क्या, आईसीएआई की थियरी तुम तो ना एग्जैक्टली रिप्लिकेट कर सकते हो, लेकिन ओन वर्ड्स में तो प्रॉपर रेफरेंसिंग, ओन वर्ड्स में जो कीवर्ड्स है उसका तो लिख सकते हो ना आप यार। 10 37 रिस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन डेफिनेशन वगैरह थोड़ा बहुत लिखोगे काम बन जाएगा आपका, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये एक क्वेश्चन है जो आ सकता है एग्जाम के अंदर। उसके अलावा एक और क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन नंबर 1, सुनना क्या बोलता है। इसमें बोलता है QA delivered manufacture products to customer K. अब हुआ क्या, क्यूए कंपनी था बीच वाला, अब के ने क्यूए पे केस कर दिया, ठीक है, के ने क्या किया, क्यूए पे केस किया, और क्यूए ने अपने सप्लायर पे केस कर दिया। तो एक तरफ हम क्यूए के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, क्यूए, क्यूए पे केस किसने किया, के ने, तो क्यूए को इसका बनाना पड़ेगा प्रोविजन, वो अपना आगे देखेंगे प्रोविजन बनेगा क्या बनेगा। सेकेंडली क्यूए ने भी किसी पे केस किया तो उसको शायद कंटिंजेंट असेट हो सकता है ना इसके लिए, क्योंकि अगर QA will pay to K तो QA will also reimburse from F, है ना ऐसा, बट वो रीएम्बर्समेंट नहीं है क्योंकि वो वर्चुअली सर्टन नहीं होता है, बराबर। तो एक तरफ QA will book a provision और एक तरफ QA will book a contingent asset, ये ध्यान रखना आपको। ये मैंने क्वेश्चन का समरी बताया आपको। अब हुआ क्या, वो बोलता है प्रोविजन क्रिएट करना है। अब प्रोविजन कैसे क्रिएट करना है ये देख लो। बोलता है जिस दिन केस वगैरह हुआ उस दिन एस्टिमेट था कि 5 करोड़ का रहेगा, एस्टिमेट रिवाइज हुआ 31 मार्च को 5.2 क्रिएट करना पड़ेगा। फिर बोलता है फिफ्टींथ मई को मालूम पड़ा कि, अ, 5.25 होएगा, और अल्टीमेटली सेटल कब हुआ है, 1 जून को 5.3 में। अब आप बोलोगे ये एडजस्टिंग है कि नॉन एडजस्टिंग है, तो आपको देखना पड़ेगा फाइनेंशियल अप्रूव कब हुए। क्वेश्चन में बोला गया फाइनेंशियल अप्रूव हुए 26 अप्रैल को, 26 अप्रैल को अप्रूव हुए, तो फिफ्टींथ मई की भी इंफॉर्मेशन इररिलेवेंट हो गई, और फर्स्ट जून की भी इंफॉर्मेशन इररिलेवेंट हो गई, तो सिर्फ ईयर एंड तक की इंफॉर्मेशन कंसिडर करोगे। इसका मतलब प्रोविजन कितने पे क्रिएट करेंगे? प्रोविजन अपन 5.2 पे क्रिएट करेंगे। तुम समझ रहे हो इन्होंने कहां फंसाया अपने को? अपने को ऐसा लड्डू दिखाया, बोला देख IND AS 10, IND AS 10, फिर बोला IND AS 10 तो एप्लीकेबल ही नहीं है क्योंकि एफएस तो पहले अप्रूव हो गए। समझेगा तुम? तो ईयर एंड तक की जो रिवाइज्ड इंफॉर्मेशन है उसी को यूज कर सकते हो तुम। तो फर्स्ट वाला आंसर इज द की, बराबर। उसके अलावा वो तुमसे ये भी पूछता है कि क्या तुम कोई कंटिजेंट जो what will the accounting treatment of action of QA against supplier F, जो सप्लायर एफ पे तुमने केस किया है उसके जो पैसा मिलने वाला है उसका हम रीएम्बर्समेंट नहीं, क्योंकि वो सर्टन नहीं है, जीतोगे तो मिलेगा, तो उस पहले हम सिर्फ कंटिजेंट असेट दिखाएंगे। तो मैंने वो ज्ञान दिया हुआ है, दो, दो लाइन में दिया हुआ है कि shall not recognise a contingent asset, contingent asset से डिस्क्लोज करेंगे, है ना, yes it may be disclosed, that's it, खत्म। तो ये एक क्वेश्चन था, दो क्वेश्चन ये हो गए। उसके बाद हाँ ये आया ना क्वेश्चन शानदार, ओहो आरटीपी मई 22 का क्वेश्चन है ये, मतलब है ना 37 अगर टेस्ट करना हुआ तो एक तो जो दो क्वेश्चन बताए वो, या फिर जो ये वाला क्वेश्चन है ये, मतलब इतने सारे क्वेश्चन में आपको मैं फिल्टरिंग करके दे रहा हूं, उसमें मुझे ये वाला लगता है कि हाँ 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 एग्जाम में दिख सकता है तुमको। क्या बोलता है सुन लो, बोलता है तुम 6 महीने की वारंटी देते हो, ठीक है, तुम्हारा ग्रॉस मार्जिन 40% है, ठीक है, तुमने प्रोविजन क्रिएट किया 30,000 का, और प्रोविजन तुमने कैसे क्रिएट किया, 1% ऑफ ग्रॉस मार्जिन पे, ठीक है। अब तुमने ये वारंटी का प्रोविजन क्रिएट किया है, ठीक है। अब वो क्या बोलता है, it is expected that 1% of the equipment sold have been returned as faulty. 1% of sales faulty return होने वाले हैं within the warranty period. Ideally company ने पता है क्या किया है, कंपनी ने प्रोविजन बनाया है 1% ऑफ जीपी। अपने को जीपी पे 1% नहीं बनाना था, अपने को सेल्स पे 1% का प्रोविजन बनाने का था। तो आप सर इसको कैसे करेंगे, तो इसको है ना आपको रिवर्स कैलकुलेशन बहुत सारा मारना पड़ता है। सबसे पहली बात, आपका provision was 1% of GP, this 1% provision is 30,000, तो आपका जीपी कितना, तुम समझ रहे हो क्या? तो 30,000 डिवाइड बाय 1% करोगे तो आपका, सॉरी, आपका जीपी आएगा 30 लैक्स। अब आप इस जीपी से ढूंढोगे सेल्स, जीपी इज 40%, तो सेल्स कितना, तो 30 lakhs divide by 40% that is 75 lakhs. इससे आपको मिलेगा सेल्स, है ना, इससे क्या मिलेगा आपको, सेल्स मिलेगा, ठीक है। अब ये सेल्स 12 मंथ्स की है, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो वारंटी पीरियड सिर्फ और सिर्फ 6 महीने का होता है। इसका मतलब जो फर्स्ट 6 मंथ्स की सेल है उस पे तो वारंटी खत्म भी हो चुकी है, उसकी तो वारंटी खत्म भी हो चुकी है साल के एंड तक। क्यों? अरे पहले छह महीने की सेल्स पे जब छह महीने का वारंटी दिया आपने तो साल के अंदर तो वारंटी खत्म भी हो गई, तो आपको सिर्फ लास्ट सिक्स मंथ्स की सेल देखनी है, दैट इज 37.5 लैक्स। इसका वन परसेंट का वारंटी बनना चाहिए, दैट इज 37,500। इतना इतना प्रोविजन फॉर वारंटी बनना चाहिए। अब कितना बनाया कंपनी ने? कंपनी ने बना रखा है थर्टी थाउजेंड का, तो आप कितने का एक्सेस बनाओगे? आप सिर्फ सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रोविजन बनाओगे। ऐसा तुम समझ रहे हो? ये देखो इधर मैंने करके दिया हुआ है, देखो वारंटी थर्टी परसेंट है, one percent of gross margin, gross margin मिला, ग्रॉस मार्जिन से सेल्स मिला। अब सेल्स मानते इवनली अक्रू, पहले छह महीने के सेल्स पे वारंटी लैप्स हो चुकी है, इस पे कोई वारंटी नहीं बनना चाहिए। आखिरी छह महीने के सेल्स पे वारंटी है इतनी वन परसेंट की, थर्टी थाउजेंड ऑलरेडी क्रिएटेड है, तो आपको एक्स्ट्रा प्रोविजन इतने का क्रिएट करना पड़ेगा। ये आपका पहला केस है, ठीक है, फर्स्ट केस जहां वारंटी छह महीने की थी। अब यहाँ सेकंड केस भी बोला हुआ है, had the warranty been of two years instead of six months, तो क्या फर्क पड़ता? अगर वारंटी छह महीने दो साल की होती तो क्या होता? तो बस इतना फर्क पड़ता, फिर वारंटी आखिरी छह या पहले छह पे नहीं, पूरे सेवेंटी फाइव लैक्स का वन परसेंट बनती, दैट इज सेवेंटी फाइव थाउजेंड। उसमें से कितना बना चुके? थर्टी थाउजेंड का बना चुके हैं, तो कितने की बनानी पड़ती? फोर्टी फाइव की एक्स्ट्रा बनानी पड़ती। तुम समझ रहे हो? देखो इधर सेकंड केस में, केस टू, अगर वारंटी पीरियड दो साल होता तो सेल्स पूरे सेल्स पे वन परसेंट का बनता, सेवेंटी फाइव बनानी पड़ती, थर्टी बन चुके तो फोर्टी फाइव की एक्स्ट्रा बनानी पड़ती। शानदार क्वेश्चन है, क्योंकि शानदार क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा स्लो गया इस क्वेश्चन में, ध्यान रखना, ठीक है। चलो बढ़िया, उसके बाद आएगा अपना आखिरी क्वेश्चन। ये मैं एलडीआर तो नहीं बोलूंगा, लेकिन एक सिंगल स्टार बोलूंगा, है ना, सिंगल स्टार। क्या बोलते हैं सुन लो, बोलते हैं एक ओनरस कॉन्ट्रैक्ट है, बराबर। तो पता है ओनरस कॉन्ट्रैक्ट में अपन प्रोविजन क्रिएट करते हैं। अब क्वेश्चन ने क्या किया है, वो बोलता है हमने प्रोविजन तो क्रिएट किया है, लेकिन प्रोविजन क्रिएट करते समय admin, finance, R and D, sales overhead, ये खर्चे कंसिडर नहीं किए प्रोविजन के अंदर, ये खर्चे हमने प्रोविजन में कंसिडर नहीं किए हैं। मैं बोलूं करने भी नहीं चाहिए, करने भी नहीं चाहिए आपको कंसिडर। कंपनी ने जिंदगी में पहली बार सही किया है, कंसिडर करने भी नहीं चाहिए आपको इसको। आगे फिर बोलते हैं मटेरियल कॉस्ट है, लेबर कॉस्ट है, मटेरियल ओवरहेड्स है, ये हमने कंसिडर किए हैं, ठीक है। तो ये कंसिडर करने के बाद आपका कॉस्ट कुछ इतना आता है, जो भी है ये, ठीक है। Whether company's treatment of cost creation for provision towards onerous is in line with the provision for IND AS. अब ये जिंदगी का पहला क्वेश्चन है जहां जो भी मैनेजमेंट ने किया है वो सही है। नॉर्मल अपने को आदत है गाली देने की कि जो क्या गलती किया रहेगा। एक ऐसा केस है जहां सही किया हुआ है, तो याद रखना थर्टी सेवन का अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया तो एक याद रखना मेरी बात कि आकाश सर ने कहा था एक ही ऐसा केस है जहां सही किया हुआ है, और वो ये है। तो देखो नीचे बोला भी है, HVCR has correctly measured the cost for creation of provision for onerous, है ना, और वो करेक्ट है कि period cost will not be consider. Period cost मतलब वही एडमिन, सेलिंग, ओवरहेड्स वगैरह, वो सब कंसिडर नहीं करना, वो सही बोल रहा है वो चीज, ध्यान रखना। तो इसी के साथ थर्टी सेवन, थर्टी सेवन की भी चुनरी, उसकी भी चुनरी, सर से सर से जो सर की रे धीरे धीरे, पागल हुआ रे मैं धीरे धीरे, तेरी चुनरिया सर से गई। कैसे गई, कैसे गई? सरक सरक सरक। वाह वाह वाह, पूरा माहौल बना के रखा है भाई साहब, मजा आ गया एकदम, फील आ गई। चलो।